दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Margdarshan For Civil Services में। मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा की रणनीति में पुराने वर्षों के प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के प्रश्न पत्रों का रिवीजन करना बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि कई प्रश्न पुराने वर्षों के प्रश्न पत्रों से हूबहू वही पूछ लिए जाते हैं। इसमें आज हम देखेंगे पीसीएस मुख्य परीक्षा 2016 के सामान्य अध्ययन प्रथम प्रश्न पत्र का प्रथम भाग, इसका दूसरा भाग हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ पे हुआ था? 1921 का मोपला विद्रोह मालाबार में हुआ था। मोपला दक्षिणी केरल के मुसलमान पट्टेदार थे, जिनको कनामदार कहा जाता था, तथा खेतिहर मजदूर वेरूम पट्टमदार, इनका जमींदारों के विरुद्ध विद्रोह था। ये जो 1921 का मोपला विद्रोह था। अगला प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब की थी? तो सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में की थी। अगला प्रश्न है, जवाहरलाल नेहरू के अधीन एक अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ था? जवाहरलाल नेहरू के अधीन एक अंतरिम सरकार का गठन सितंबर 1946 में हुआ था। हिंदी के प्रथम समाचार पत्र उदंत मार्तंड। उदंत मार्तंड हिंदी का प्रथम समाचार पत्र था, जो 30 मई 1826 को पहली बार प्रकाशित हुआ था। यह कहाँ से प्रकाशित हुआ था? तो जो हिंदी का प्रथम समाचार पत्र उदंत मार्तंड था, ये 30 मई 1826 को कोलकाता से प्रकाशित हुआ था। यह एक साप्ताहिक पत्र था तथा इसके संपादक पंडित जुगल किशोर थे। अगला प्रश्न है, लगातार छः वर्ष तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन रहा था? लगातार छः वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष अबुल कलाम आज़ाद थे, जो 1940 से 1946 तक लगातार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है कि किस आंदोलन में महिलाओं की सर्वाधिक भागीदारी रही? इम्पार्टेंट है नमक सत्याग्रह, जो 12 मार्च 1930 से दांडी मार्च के रूप में जाना जाता है। नमक सत्याग्रह, इस आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक रही। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? Bharat Sevak Samaj. Servant of India society यानी कि भारत सेवक समाज के संस्थापक गोपाल कृष्ण गोखले रहे और इसकी स्थापना 1905 में हुई थी। अगला प्रश्न है कि 1885 में स्थापित बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के संस्थापकों में कौन था? तो जो बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना हुई थी 1885 में, उसमें फिरोज शाह मेहता संस्थापकों में थे।
अगला प्रश्न है 2016 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की कौन सी पुण्यतिथि मनाई गई थी? 2016 में, ये Pcs mains 2016 का प्रश्न है, तो ये एक तरह से करंट अफेयर्स के अंतर्गत भी आ सकता है, आया होगा कि 2016 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की इकसठवीं पुण्यतिथि मनाई गई थी। उनका जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को और उनकी पुण्यतिथि 6 दिसंबर 1956 को पड़ती है। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता सी विजय राघव चेरियार ने की थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की किस अधिवेशन की अध्यक्षता सी विजय राघव चेरियार ने की थी? नागपुर अधिवेशन जो 1920 में हुआ था, इसकी अध्यक्षता विजय राघव चेरियार ने की थी। लखनऊ अधिवेशन 1916 में हुआ था, इसकी अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने की थी। गया अधिवेशन 1922 में, इसकी अध्यक्षता चितरंजन दास ने की थी। अगला प्रश्न है कि किसने 1904 से लगातार भारत को स्वशासन देने पर बल दिया? 1904 से लगातार भारत को स्वशासन देने पर बल दादा भाई नौरोजी यानी कि grand old man of India, इन्होंने भारत को लगातार स्वशासन देने पर बल दिया। चौदहवीं सदी ईसा पूर्व का एक अभिलेख जिसमें वैदिक देवताओं का उल्लेख है, कौन सा अभिलेख था? तो ये बोगज कोई मध्य एशिया या एशिया माइनर का अभिलेख है जिसमें वैदिक देवताओं का उल्लेख किया गया है। ये प्रश्न एक दो बार और प्रारंभिक परीक्षा में पूछा जा चुका है, तो इसलिए ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि कई प्रश्न हूबहू पुराने प्रश्न पत्रों से उठा लिए जाते हैं, तो उन प्रश्नों को देखना बहुत ज़रूरी होता है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, अंग्रेजों ने रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ की? अंग्रेजों की रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम मद्रास प्रेसिडेंसी में 1820 से प्रारंभ हुई। अगला प्रश्न है कि किस कानून ने भारत में पहली बार एक क्रियाशील विधान परिषद का सृजन किया? इम्पॉर्टेंट है ये, राज व्यवस्था के अंतर्गत और आधुनिक भारत के इतिहास के अंतर्गत भी महत्वपूर्ण है। तो ये है किस कानून में भारत में पहली बार एक क्रियाशील विधान परिषद का सृजन किया? तो अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट ने भारत में पहली बार एक क्रियाशील विधान परिषद का सृजन किया था। अगला प्रश्न है और इम्पॉर्टेंट भी कि कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? कैबिनेट मिशन का सदस्य थे Lord Pethick Lawrence, Stafford Cripps और ए बी अलेक्जेंडर। ये सदस्य थे Lord Pethick Lawrence, Stafford Cripps और ए बी अलेक्जेंडर। उसमें जो अन्य ऑप्शन था साइमन, साइमन नहीं था। साइमन तो साइमन कमीशन की स्थापना जो हुई थी उसका सदस्य था, इसी के नाम पे साइमन कमीशन की स्थापना हुई थी। लेकिन कैबिनेट मिशन में साइमन शामिल नहीं थे, इसमें शामिल थे Lord Pethick Lawrence, Stafford Cripps और A B Alexander. Cabinet mission 24 मार्च 1946 को भारत आया था।
अगला प्रश्न है, बुक है annihilation of caste. Annihilation of caste पुस्तक की रचना किसने की थी? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनहिलेशन ऑफ कास्ट पुस्तक लिखी है। भारत के संदर्भ में शासन में पितृसत्तात्मक दृष्टिकोण किससे संबंधित है? भारत के संबंध में कौन सा विचारक पितृसत्तात्मक दृष्टिकोण रखता है? तो ये टॉमस मुनरो हैं। टॉमस मुनरो भारत के संदर्भ में शासन में पितृसत्तात्मक दृष्टिकोण से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है वारिंद्र घोष। वारिंद्र घोष किससे जुड़े थे? ये वारिंद्र घोष अनुशीलन समिति से जुड़े हुए थे। ये क्रांतिकारी थे। वारिंद्र घोष क्रांतिकारी थे और अनुशीलन समिति से जुड़े हुए थे। अगला प्रश्न है Indian Institute of Technology and Environment कहाँ पे स्थित है? ये नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस मापक से हरिकेन द्वारा क्षति मापन में प्रयोग किया जाता है? हरिकेन या उष्णकटिबंधीय चक्रवात को हरिकेन कहा जाता है। इसके द्वारा जो नुकसान होता है उसको किस मापन से, किस मापन से मापा जाता है? तो ये साफिर सिम्पसन मापक होता है। इससे हरिकेन द्वारा क्षति का मापन किया जाता है। अगला प्रश्न है कि वैश्विक तापन के लिए उत्तरदायी कौन सी गैस नहीं है? वैश्विक तापन के लिए आर्गन उत्तरदायी नहीं है। मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड ये सारी गैसें वैश्विक तापन के लिए उत्तरदायी है, लेकिन आर्गन एक अक्रिय गैस है या उत्कृष्ट गैसें जिन्हें कहा जाता है नोबल गैस, तो ये आर्गन जो है वैश्विक तापन के लिए उत्तरदायी नहीं है। अगला प्रश्न है पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव कहाँ आयोजित किया गया था? तो पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव का आयोजन उन्नीस सौ संतानवे में किया गया था। अगला प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्य योजना में क्या शामिल नहीं है? भारत के राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्य योजना जो national climate change action plan है उसमें शामिल नहीं है नाभिकीय शक्ति। नाभिकीय शक्ति नहीं शामिल है। इस मिशन में क्या-क्या चीज़ें शामिल हैं? सौर ऊर्जा, संवर्धित ऊर्जा बचत, सतत पर्यावास मिशन, जल मिशन, हिमालयी प्रणाली परिरक्षण, हरित भारत, सतत कृषि और राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन कार्यनीति। ये सारी चीज़ें शामिल हैं भारत के राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन नीति में, कार्य योजना में, लेकिन नाभिकीय शक्ति शामिल नहीं है। इस मिशन में कुल आठ, आठ फैक्टर शामिल हैं, आठ चीज़ें शामिल हैं, जिसमें सौर ऊर्जा, संवर्धित ऊर्जा बचत, सतत पर्यावास मिशन, जल मिशन आदि आठ चीज़ें इस कार्य योजना में शामिल हैं। अगला प्रश्न है कि किस देश में उसके भौगोलिक क्षेत्र का सत्तर प्रतिशत भाग पर वन बनाए रखने का संवैधानिक प्रावधान है? वो इम्पोर्टेंट है। भूटान में, भूटान दुनिया का कार्बन निगेटिव देश भी माना जाता है। यहाँ पे कार्बन उत्सर्जन कम है क्योंकि यहाँ पे वनों की मात्रा सर्वाधिक है और उसके संविधान में प्रावधान है, संवैधानिक प्रावधान है। देखिए कि उसके कुल भौगोलिक क्षेत्र के सत्तर प्रतिशत भाग पर वन होना चाहिए।
कौन सी जल निकाय में घनत्व प्रवणता दिखाती है? एक टर्म है जल निकाय में घनत्व प्रवणता दिखाने के लिए पिक्नोक्लाइन, पिक्नोक्लाइन का प्रयोग किया जाता है, यानी पिक्नोक्लाइन से तात्पर्य है जल निकाय में घनत्व प्रवणता। अगला प्रश्न है कि कौन भारत का बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट नहीं है? तो बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट भारत में कौन-कौन से हैं आप हमें बताइएगा, लेकिन विंध्य क्षेत्र जो है भारत का बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट नहीं है। अगला प्रश्न है जैविक अनुक्रमण की अवस्थाओं का सही क्रम क्या है? जैविक अनुक्रमण की अवस्थाएं, इसका सही क्रम है पहले नग्नीकरण, फिर प्रवास, आस्थापना, प्रतिक्रिया और स्थिरीकरण। ये जैविक अनुक्रमण की अवस्थाओं का सही क्रम है। नग्नीकरण पहले होता है, फिर प्रवास, आस्थापना, प्रतिक्रिया, उसके बाद स्थिरीकरण। अगला प्रश्न है कि यमुना एक्शन प्लान को औपचारिक रूप से कब प्रारंभ किया गया था? Yamuna action plan, Yamuna action plan को औपचारिक रूप से उन्नीस सौ तिरानवे में प्रारंभ किया गया था। अगला प्रश्न है कि पिन वैली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे स्थित है? तो ये लाहौल स्पीति हिमाचल प्रदेश में पिन वैली राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। जनगणना से संबंधित जो प्रश्न है कि 2011 की जनगणना के अनुसार पुरुष स्त्री साक्षरता में न्यूनतम अंतर वाला राज्य कौन सा है? तो ये मेघालय है, जो उस समय ऑप्शन में उपलब्ध रहे होंगे उनमें सबसे कम स्त्री पुरुष साक्षरता का में सबसे कम अंतर वाला राज्य, यानी कि महिलाओं और पुरुषों के साक्षरता में वहाँ पे बहुत अंतर नहीं है, जितने प्रतिशत महिलाओं की है उतना ही पुरुषों का। मतलब वहाँ पे जो ये अंतर है, जैसे राजस्थान, बिहार आदि राज्यों में पुरुष महिला साक्षरता, यूपी में भी है, पुरुष महिला साक्षरता में अंतर पाया जाता है, लेकिन मेघालय में न्यूनतम अंतर है। अगला प्रश्न है कि भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप कौन सा है? सलसेट द्वीप। सलसेट द्वीप भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप है। मुंबई शहर जो है इसी पे बसा हुआ है, सलसेट द्वीप पे मुंबई शहर बसा हुआ है। भारत में वरिष्ठ आयु निर्भरता अनुपात 2011 की जनगणना के अनुसार कितना है? वरिष्ठ आयु निर्भरता अनुपात ये 14.2% है। इस डेटा को याद रखिएगा, ये कभी भी किसी परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो वरिष्ठ आयु निर्भरता अनुपात 14.2% है। एनएसएसओ राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन के अनुसार 2014 के अनुमान अनुसार ग्रामीण परिवारों में कृषि विनियोजित ग्रामीण परिवारों का प्रतिशत कितना है?
तो ये कृषि में जो विनियोजित ग्रामीण परिवार हैं उनका प्रतिशत सत्तावन दशमलव आठ प्रतिशत है, जबकि उत्तर प्रदेश में ये चौहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत है। इसका तात्पर्य ये है कि राष्ट्रीय स्तर पर कृषि ग्रामीण परिवारों में सर्वाधिक कृषि में जो विनियोजित परिवार हैं, कृषि कार्य में लगे हुए हैं, वो सत्तावन दशमलव आठ प्रतिशत है, जबकि उत्तर प्रदेश में कृषि में लगे हुए ग्रामीण परिवारों का अनुपात बहुत अधिक है, चौहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत। यानी कि यहाँ पे जो ग्रामीण परिवार हैं उनमें से ज़्यादातर कृषि कार्य में ही लगे हुए हैं। अगला प्रश्न है कि कौन सा राज्य बांग्लादेश से सीमा नहीं बनाता है? बांग्लादेश से सीमा नागालैंड नहीं बनाता है। बाकी और राज्य असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा तथा पश्चिम बंगाल, ये सब बांग्लादेश से सीमा बनाते हैं। और भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा बांग्लादेश को सर्वाधिक लंबी है, मतलब बांग्लादेश से जो सीमा रेखा है भारत की वो सर्वाधिक लंबी है। जनगणना 2011 के अनुसार किस राज्य में अनुसूचित जनजाति के लोगों की जनसंख्या सर्वाधिक है? एसटी यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब, अनुसूचित जनजाति के लोगों की सर्वाधिक संख्या मध्य प्रदेश में है। अगला प्रश्न है कि जनगणना 2011 के अनुसार देश के मिलियन नगर, मिलियन सिटी यानी कि दस लाखी नगरों की सूची में अंतिम स्थान पे कौन है? कोटा। कुल दस लाखी नगर भारत में तिरपन है, कोटा तिरपनवा है और ये अंतिम स्थान पर यानी कि सबसे नया दस लाखी शहर कोटा है। किस राज्य में 2001 से 2011 के बीच सर्वाधिक साक्षरता वृद्धि रही है? 2001 से 2011 के बीच सर्वाधिक साक्षरता वृद्धि बिहार में रही है, चौदह दशमलव आठ प्रतिशत। अगला प्रश्न है कि 2011 की जनगणना के अनुसार बीस, बीस वर्ष और उससे अधिक आयु के लोगों का प्रतिशत कुल कितना है? तो 20 वर्ष और उससे अधिक आयु के लोगों का प्रतिशत उनसठ दशमलव दो नौ प्रतिशत है। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2016 में घोषित स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित होने वाले 20 शहरों की सूची में पहले स्थान पे कौन सा जो शहर था वो भुवनेश्वर था। ये करंट का डेटा है। इस समय ये पूछ सकता है कि सौवां शहर कौन सा है, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा और पीसीएस प्री के लिए तैयार भी रखिएगा। अगला प्रश्न है कि एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? एशिया की सबसे लंबी नदी यांगटीसी है, जो कि चीन में बहती है। यांगटीसी एशिया की सबसे लंबी नदी है। इसकी लंबाई 6380 किलोमीटर है, जो एक देश में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। पूर्वी चीन सागर में इसका मुहाना है, यानी कि ये पूर्वी चीन सागर में गिरती है। एशिया की सबसे लंबी नदी यांगटीसी, चीन। कौन सा महाद्वीप गोंडवाना लैंड का भाग नहीं था? कौन सा महाद्वीप गोंडवाना लैंड का भाग नहीं था? उत्तरी अमेरिका गोंडवाना लैंड का भाग नहीं था।
अगला प्रश्न है, विश्व में गन्ने का द्वितीय बृहत्तम उत्पादक देश कौन सा है? तो गन्ने का द्वितीय बृहत्तम उत्पादक देश भारत है। पहले स्थान पे गन्ना उत्पादन में ब्राज़ील है। सुमेलन के लिए एक प्रश्न आया था, ये है रेगिस्तान, इसको मिलाना है। सोनोरन, सोनोरन संयुक्त राज्य अमेरिका का है, तकलामाकन चीन का है, काराकुम तुर्कमेनिस्तान, गिब्सन पश्चिम ऑस्ट्रेलिया। तो सुमेलन इसमें ये हम कर सकते हैं, सोनोरन संयुक्त राज्य अमेरिका, तकलामाकन चीन, काराकुम तुर्कमेनिस्तान और गिब्सन, गिब्सन मरुस्थल ये पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में है। अगला प्रश्न है, सभी प्रकार के जलवायु कटिबंध किस महाद्वीप में पाए जाते हैं? इंपॉर्टेंट है, सभी प्रकार के जलवायु कटिबंध किस महाद्वीप में पाए जाते हैं? तो एशिया है सही जवाब। एशिया में सभी प्रकार के जलवायु कटिबंध पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व का द्वितीय बृहत्तम कहवा निर्यातक राष्ट्र कौन सा है? द्वितीय कहवा निर्यातक राष्ट्र है वियतनाम। वियतनाम दूसरे नंबर पे कॉफ़ी निर्यात में है। पहले स्थान पे ब्राज़ील है, दूसरे पे वियतनाम, तीसरे पे कोलंबिया। अगला प्रश्न है, टैगा वन किस क्षेत्र की विशेषता है? टैगा वन समशीतोष्ण क्षेत्र की विशेषता है। समशीतोष्ण क्षेत्रों में टैगा वन पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है कि बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा, गंगा को किस नाम से जाना जाता है? तो बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा को पद्मा नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, शुक्ला फांटा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? शुक्ला फांटा वन्यजीव अभ्यारण्य नेपाल में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है? अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय लंदन में है। पृथ्वी पर मूलतः एक ही विशाल भूखंड था। ये प्रश्न है, पृथ्वी पे मूलतः एक ही विशाल भूखंड था जिसको क्या कहा जाता था? पैंजिया। पैंजिया कहा जाता था। समस्त स्थल को पैंजिया कहा जाता था और पैंजिया के चारों ओर एक सागर था जिसको पैंथालसा कहा जाता है। तो दोस्तों ये था पीसीएस 2016 मुख्य परीक्षा सामान्य अध्ययन जो प्रथम प्रश्न पत्र था उसका पहला भाग हमने देखा। इसका दूसरा भाग हम अगले वीडियो में देखेंगे, तब जाके ये जो 150 प्रश्न का सामान्य अध्ययन आता है ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो दूसरे वीडियो, इस वीडियो को आप एक बार दोहरा लीजिए। इससे आप सामान्य अध्ययन फर्स्ट पेपर का पहला भाग था, इसमें हमने आधे प्रश्नों को कवर कर लिया है और जो प्रश्न है इस पेपर के सामान्य अध्ययन फर्स्ट पेपर के उसको दूसरे भाग में देखेंगे। आगे के वीडियो के लिए हमसे जुड़े रहें। नमस्कार, धन्यवाद।